है लो हेलो फ्रेंड्स गुड मारनिंग कैसे हो आप उबीद करते हैं सब बढ़ी आओंगे चका चक होंगे तो यह मेहंदी दिखा रहे हैं आप लोगों को कि मेरा मेंदी देखे कैसा लाल हुआ ज्यादा लाल नहीं हुआ क्योंकि ज्यादा देर तक हम रखे नहीं थे तुरन पानी का काम करने लगे थे इसलिए तो चलिए आज का वीडियो जो है वो बहुत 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 ज़्यादा खाश है और खाश क्यूं है यह आप लोगों को आगे पता चल जागा सबसे पहले तो कुछ फ्रेंड है जिनका कॉस्टन है उनका एंसर हम वीडियो में ही दे देत पूछ रही है कि दी आपके कितने बच्चे हैं और तो मेरे ना दो बच्चे हैं एक लड़का एक लड़की है उसके बाद और भी बहुत सारे फ्रेंड है जो की नए जुड़ रहे हैं उन लोगों को साथ पता नहीं है कि हम कहां है कहां से हैं कहां रहते हैं तो हम उन लोग को भी बता देना चाहते हैं कि अभीना हम जारखंड में हैं और हम बिहार में मेरा मायका बिहार में है और सस्राल जारखंड में है उसके बाद एक फ्रेंड और है जो की पूछ रही थी कि आपका किस चीज का दुकान है तो जी मेरा हाड़वेर का दुकान है और चोटी सी जग अधिनल्ट के पूरा हो रहा है। भुर भी हो खाने में भी मतलब लंच और नास्ता दिनर तीनों टाइम उसी का का फर्माईज का बन का बन रहा है। तो आज उसका फर्माईज था आलू की कचोड़ी खाने का मन था। बोल रही थी कि मम्मी आलू का कचोड़ी बना रहे थे तो उसी के लिए आलू का कचोड़ी बना रहे थे तो लहसन प्यास तो डाले नहीं है तो बस करी पत्ता का तड़का लगा है आप लोग देखें ये मिर्च का तड़का लगा है बहुत अच्छा टेस्ट आता है और बहुत अच्छा टेस्ट आया था बहुत ही अच्छा बनाता यह उसके बाद चोखा जो था आलू का वो मशाला भून के निकाल लिए भूना हुआ मशाला का जब बनाते हैं तो इसका सूंधा पन अच्छा आता है लेसन पे अगर डालते तो ऐसे भी बना देते कच्छे आलू खार खार चारी खार्श को रही थे और अभी भी वारिष हो रही है आप लोगों को आवाज आ रहा होगा तो है नेचराली एपरुख का सीजन फ़ शावन का महिना है फ़ रहना जाहिए और भारिष में यह सब थोड़ा सा मन कर जाता है खाने का वाइसे तो हम जल्दी बनाते नहीं थे आप लोग देखे ही होंगे क्योंकि मेरा प्लेन सफेद रोटी रहता है बनाना नास्ते में लेकिन निम्मी आई हुई है तो चलो बना देते हैं इसी बहाने हम लोग भी खा लेंगे थोड़ा-थोड़ा तो फ्रेंड्स जितने भी फ्रेंड्स का कुस्चन था साथ उनको उनका एंसर मिल गया और अगर कोई और भी कुस्चन है कुछ और पुछना चाहते हैं कोई तो बेजी जग पूछ सकते हैं हम सब कुछ बता देंगे उसके बाद जो नए हैं चैनल पे वो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज एक लाइक कर दीजेगा क्योंकि वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगता है और बहुत जादा टाइम भी लगता है इसलिए लाइक तो ज़रूरी है और लाइक से होता कुछ नहीं बस थोड़ी सी मोटिव होते हैं हम लोग और कुछ नहीं तो अगर मॉटिवेट अगर आपकी एक लाइक की वज़ा से हो जाते हैं तो आपका भला ही होगा बुरा नहीं होगा इसलिए लाइक कर दीजेगा तो चलिए कचोड़िया बनाते बनाते मतलब स्टॉफ करके बनाते यह वाला आईडिया द अपना पहली बार इस तरह से इसको रोल करने है रोटी जैसा बेल के उसके उपर आलू का जो मशाला था वो फैला लिए उसके बाद इसको चाकू से कट दिया और उसके बाद इसका जो कटा ना आटा थोड़ा सा मेरा ये हो गया था क्योंकि पहले ही आटा गुत के मिला के सॉफ्ट हो जाता है तो इसमे तरह जाता है वें ठाइटा जाया तो यहow लुदे के गता मेरला ये तो बाद आ अच्छा लगा तेखने में अच्छा तो निम्मी को लग गया था भूख भी वह बार बार यहीं पर थी किचिन के दर्वाजे पर ही की बना बना हाँ हो गया हो गया और इसको जो फ्राइ कर रहे थे न तो देखने में तो बड़ा अच्छा लग रहा था उस कचोड़ी के मुक्तुलना में यह जादा ही अच्छा ल शॉपिंग जो किये थे सेल सेल में वो भी दिखाना है कि क्या क्या खरीत के लाए थे और एक फ्रेंड ने पूछा था अनू राग लेकिन उसका नाम है मम्ता पढ़ना में रहती है तो मम्ता बैहन ने पूछा था कि आपका शमन पूरिया आ गया तो मम्ता बैहन मेरे शमन कही पैसा से हम गय थे सौपिंग करने तो वही खरते हैं तो आप लोग को आज दिखाएंगे कि क्या क्या खरते हैं पहले सबसे पहले नास्ता कर लेते हैं गर्मी तो इतना तेज थोड़ा सा बारिश हुआ उसके बाद फिर अच्छा खासा धूप निकल गया और गर्मी इतना तेज बढ़ गया कि क्या बता है वो नहीं होता है न कि थोड़ा सा पारिश होने का बाद लगता है जैसे कि धर्ती के नीचे से और भाफ निकल रहा है वैसा वाला गर्मी हो रहा था बहुत तेज पंखा थोड़ा सा तेज की हैं उसके बाद पड़ा-पड़ से नास्ता कर लिए तब तक मेरा ये जो कपड़ा था ये दो दीन का कपड़ा था कल का और आज का नहीं आज का तो भी शुखा ही नहीं है सौरी कल का और परसो का दो दीन का कपड़ा था तो बैठे-बैठे निमी के बोलें के निमी चाहिक हो थोड़ा साह ये वाला इन 20 स्रिया दो तो वह भीटके सरिया रही थी लेकिन साडी जो होता ना बड़ी होता है साडी तो Warren भोल रहे थिमामें यह साडी हम है थैना साडि हम शरिया दी आई हैं बाकी करस्व कपड़ा सरिया ली उसके बाद यह तो हो गया चलिए कपड़ा वाला बात हो गया जब बात होगा तो जलीए आपठों से दिखाते हैं जो हम खरीत के लाए थे परसो स्थ ये देखे ये वहला खरीद के लाया थे और प्हृब्व तो हम च्लार खरीद आपढते हैं ये देखे चाहिए पहले मतलब की फायती नहीं करते हैं कि यह नहीं यह वो नहीं वो नहीं वो कंपरमाइज करके हम नहीं लेते हैं साड़ी हो या फिर और कोई ड्रेस हो वो करके नहीं लेते हैं तो यह जो सबसे पहले हम दिखाएं आप लोगों को यह था वन पीस अपने लिए लिए थे इसके नीचे कुछ पहन ले बहुत खुबसूरत लग रहा था और इसका प्राइस जानते हैं कितना बड़ा 500 लग नहीं रहा ना कि 500 तक का है 499 पड़ा और ये वाला देखिए ये कुर्ती बहुत ही इसका प्यारा कलर था इतना खुबसूरत था कि ये तो एक नजर में पसंद आ गया रानी कलर वाला जो तो मतलब वो उसको लेना नहीं था लेना सिर्फ मुझे ही था लेकिन वो जब साथ गई तो होता है कि मम्मे आप ले रहे हो तो मेरा भी कुछ चाहिए तो उसको यह पशंद आ गया तो सूचे चलो ठीक है ले लो और एक लेगन्स भी लिये थे तो यह देखे बहुत ही अच्छा लिये थे बस यह लिये थे और उसके बाद जो होता है न शावनपुरिया में हम लोग आता है लोग जरूर बताएगा कि दोनों कुर्ती में से सबसे जादा सुंदर और प्यारा कॉन सा लग रहा है उसके बाद सारा काम निप्टाने के बाद फिर यहां पर हम लेके बैठ गये यह पुराने वाले गमले हैं जो कि तीन साल पुराना है बारिश में धूप में इसके कलर बाद उड़ गया है और यह गमला भी पहुत जादा मजबूत है तो और इसको इसमें न और भी जादा इंडोर प्लांट लाएंगे तो इसमें लगाएंगे तो और यह घर के अंदर रहे गा तो इसका कलर जो इस टाइप से हो गया तो वह भी अच्छा नहीं लग रहा था तो सोचे चलो इसमें कुछ जुगाण कर लेते हैं, तो जुगाण में क्या किया है, यह वाला कलर मेरा घर का कलर है, जो कि बचा हुआ था, इसको ना रख दिये थे, किसी डब्बे में पैक करके, अच्छे से यह सूखा नहीं था, और इसको रखने का इतना अच्छा आज इस कि इसका थोड़ा सोफ्ट हो जाया, ताकि काम चल जाया मेरा, और सारे गमले में हम इससे पेंट कर दिये, इसका कलर चढ़ा दिया, बड़ा खूबसूरत लग रहा था, मतलब मेरे सारे पुराने गमले जो है, नया हो गया थे, तो पैसा खर्च करने का जरूद भी नहीं प मेरा काम निपट गया, और सारा मितला कहते हैं कि कलर का भी पैसा वसूल और गमले का भी पैसा वसूल, हाँ मेहनत थोड़ा सा लगा, ताइंग थोड़ा सा लगा, लेकिन वो तो खेर अपना है, मेहनत भी अपना है, और टाइंग भी अपना है, तो सबसे पहले तो यह सारे जाहे कें व चौकलेट कलर से कर दिए उसके वाद ये वाला वाइट कलर भी थोड़ा सा बचा हुआ था गया वाइट कलर लिए लेकिन मेरे-पास पतला जो होता है न जीरो साइज का ब्रस वह नहीं था मेरे-पास तो हम ऐसे कर के इसको कॉटन लपेटे माचज की तीली में, उसके बाद इसमें सुचे कुछ बनाते हैं तो डिजाइन में वैसा तो हम पैंटिंग-वैंटिंग आता नहीं है फैर पैंटिंग आता है, बहुत पहले हम सीखे हैं . लेकिन भूल बाल गया है प्रैक्टिस भी नहीं है तो वैसा कुछ नहीं है सम्हाल के रखा हुआ चीज देखिए कैसे काम आता है कब काम आ जाए किसी चीज का कुछ कहा नहीं जा सकता और ये देखिए ये कलर अगर सूख के फेका जाता बरबाद हो जाता उससे अच्छा कि ये कलर यूज हो गया और भी जो दो तीन गमले पड़े हैं बचे हुए हैं वो सब में हम कर देंगे ऐसे ही कुछ न कुछ कर देंगे कलर से तो सारा मेरा बेकार कलर जो है वो यूज हो जाएगा काम में आ जाएगा तो फ्रेंट्स ये आइडिया कैसा लगा आप लोग जरूर बताईएगा बाइश तो श्रावाद धावाद कार देंगे कार देंगे देंगे प्रेंगे कार बताई देंगाईगा से जरूर जरूर बताफे हैं